हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब लोग अपने अपने घर में सेफ़ और हेल्दी होंगे। तो आइए मेरे साथ चलिए मेरी किचन में। हेलो my dear friends, चलिए किचन के अंदर चलते हैं और देखते हैं आज क्या बनना है। ये देखिए मैंने कितनी सारी सब्जियां, वेजिटेबल्स, ग्रीन रेड सब कलर की कट करके रखी हुई हैं। आज मैं बनाऊंगी वेजिटेबल बिरयानी। तो इसके लिए ये मैंने प्याज काटी हैं लंबी लंबी और बीन्स काटी हैं, एक कप बीन्स हैं चॉप करी हुई, गाजर एक कप चॉप करी हुई, मटर एक कप और ये फूल गोभी है एक कप बारीक बारीक चॉप करी हुई और शिमला मिर्चें हैं एक कप चॉप करी हुई, थोड़ा सा अदरक है और तीन चार हरी मिर्चें हैं और ये एक कप सोया ग्रेन्यूल्स हैं सोयाबीन के, जो मैंने भिगो के निचोड़ के रखे हुए हैं। ये कुछ मसाले हैं, खड़े मसाले, तेज़पात का पत्ता है, स्टार है, दो लौंग हैं, दो काली मिर्चें हैं और ये कुछ बेसिक मसाले हैं और ये सब्ज़ी मसाला है। इसकी जगह आप बिरयानी मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। एक कप टमाटर की प्यूरी है और ये कुछ मसाले अलग हैं। ये तीन हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और दो हरी मिर्चें। तो ये जो तीनों चीज़ें अलग थीं, ये मैं कढ़ाई में पानी गरम करके गरम करने के लिए रखा है मैंने, तो ये मैं इसमें डाल देती हूँ। मुझे इसमें चावल बनाने हैं, जो बिरयानी के चावल हैं मुझे अलग से पकाने हैं पहले, और उसके बाद में बिरयानी की सब्ज़ी की तैयारी करूँगी दूसरी साइड में। इसमें ये हमने तीनों चीज़ें डाल के नमक डाल दिया है, अच्छे से नमक डाल देंगे इसमें। तो इतने वो पानी मेरा बॉयल हो रहा है, मैं इधर बिरयानी की सब्ज़ियाँ तैयार कर लेती हूँ। सबसे पहले हमने पैन में ऑयल लिया, घी लिया। जब घी गर्म हो गया तो उसमें आधा चम्मच जीरा ऐड कर दिया। जीरे के साथ जो खड़े मसाले थे, तेज़पात है, दो काली मिर्च हैं, दो लौंग हैं और एक स्टार है, ये सब मैंने इसमें ऐड कर दिया। अब हम इन्हें अच्छे से भून लेंगे पहले, और जब इनमें से खुशबू आने लगेगी भुनने की, फिर हम इसमें प्याज ऐड करेंगे पहले। इधर पानी हो रहा है चावलों का।
अब मैं इसमें सबसे पहले प्याज ऐड कर दूँगी और प्याज का हल्का सा कलर चेंज करना है, बस ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा एक एक मिनट के लिए इसको सौटे कर लेंगे तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। बहुत ज़्यादा नहीं करना है हमें, बस ये हो गया है, ठीक है अभी इसका कलर। अब इसमें हम और सारी वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे, सोयाबीन के ग्रेन्यूल्स और ये सारी सब्ज़ियाँ जो थी कटी हुई। और इन सब्ज़ियों को हम अच्छी तरह भूनेंगे और हमें बहुत गलानी नहीं है ये सब्ज़ियाँ, हल्की सी बस इनको भी हल्का सा सॉफ्ट करना है क्योंकि ये इसमें बिरयानी में थोड़ी क्रिस्पी क्रिस्पी अच्छी लगती हैं सब्ज़ियाँ, तो इसलिए हम इन्हें हल्का सा भून लेंगे। इसमें सॉल्ट डाल दिया सब्ज़ियों के हिसाब से और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, नहीं ये हल्दी पाउडर नहीं है, सॉरी, ये सब्ज़ी मसाला डाला है, हल्दी पाउडर मैंने इसमें यूज़ नहीं करा है, ये मैंने सब्ज़ी मसाला ऐड किया था इसमें दो सर्व टीस्पून और टमाटर की प्यूरी ऐड कर दी है। फिर इसमें हल्दी पाउडर का यूज़ नहीं करते हैं। इधर पानी भी उबलने लगा है तो अब मैं इसमें चावल ऐड कर दूँगी। ये जो हमने इसमें खड़े मसाले डाले थे इन्हें हम इसमें पानी में से अब निकाल देंगे क्योंकि पानी में इनकी खुशबू आ गई है, अब इसकी ज़रूरत नहीं है। अब इन चावलों को हमें 80 परसेंट कुक करना है, पूरा कुक नहीं करना है इन्हें, हमें 20 परसेंट इन्हें कच्चा रखना है चावलों को। ये चावल रेडी हो गए हैं मेरे, 80 परसेंट पके हैं। अब मैं इन्हें ड्रेन कर दूंगी इनका पानी सारा। ये मैंने बासमती चावल लिया है, तीन कप चावल है ये, और वेजिटेबल्स सारी एक एक कप है। सब्ज़ियाँ मेरी तैयार हैं। इसमें मैं दो सर्विस स्पून दही ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी इसमें। अब इन चावलों को हम इसमें ऐड कर देंगे।
और ये थोड़ा सा केसर के कुछ धागे हैं जो मैंने पानी में भिगो के रखे थे, इनको हम ऊपर से इसमें हल्के से डाल देंगे। तो इससे बहुत अच्छी खुशबू और कलर आ जाएगा। और ये पानी जो चावल छाने का निकला था, यही पानी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, करीब आधा कप पानी मैंने इसमें ऐड करा है। अब मैं इसको चावलों को दम करने, दम लगाने के लिए तैयार कर दूँगी अपने कुकर को। तो इसके लिए मैं सबसे इसके चारों साइडों में आटा लगा दूँगी, क्योंकि ये दम बिरयानी है ना तो दम बिरयानी को दम देना बहुत ज़रूरी है। नॉर्मल तहारी पुलाव की तरह नहीं बनाते हैं हम इसे। तो ये आटा लगा दिया है मैंने इसमें अच्छे से। अब इसको मैं ढक्कन से कवर कर दूँगी। तो ऐसा ढक्कन लेना है इसमें जो कि पूरा कवर हो जाए अच्छे से। और अब ये पाँच मिनट के लिए मैंने इसे सिम गैस पे रखा था, उसके बाद बंद कर दी थी गैस थोड़ी देर के लिए। और ये देखिए चावल मेरे तैयार हैं बिल्कुल, और कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में, खुले खिले खिले हैं बिल्कुल, बहुत ही बहुत ही सुंदर चावल, एक एक दाना खिला हुआ है बिरयानी का। देखिए कितना बढ़िया खिल के आए हैं, ये देखिए। और कलर भी बहुत अच्छा आया है। वाह, मेरे मुंह में पानी आ रहा है। आप लोगों के भी आ रहा है, बताइए मुझे। ये देखिए मैं सब प्लेट लगाती हूँ। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है चावलों में से, आपके पास खुशबू नहीं पहुंचेगी पर बहुत अच्छी खुशबू आ रही है चावलों में से। ये देखिए थोड़े से मैंने मिंट लीव्स लगा दिए हैं इस पर, तो देखने में अच्छी लग रही हैं वो। आ जाइए खाने के लिए और बनाइएगा ज़रूर। बहुत सिंपल सी रेसिपी है, बहुत तामझाम नहीं है, बस हाँ थोड़ी वेजिटेबल्स का यूज़ करना है इसमें।